हेलो एवरिवन कैसे हो आप सभी आई हो आप सभी अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं गुट मॉर्निंग एवरिवन यह था सुबह गा टाइम मॉर्निंग में मैंने सोचे जब तक लक्षी तो और दिपांस उठेंगे ना जब तक तो मैं पूरी क्लीनिंग कर दूंगे क् अब दुपायर के टाइम इतना काम होनी पाता है यार एक्छुली मैं क्योंकि गर्मिया ज्यादा बढ़गी है ना इस वजह से और आज मेर को यह किचन का में सेल्फ रहता है जिस पर हम गैस्ट और जो डेली यूज वाले बॉक्स होते वह रखते हैं यह सारा क्लीन करना थ तो यह जो मैं आज बरेक्फस्ट में बनाने वाले थे अग्षली अजह खाएं लेट वृग बरेक्फस्ट हो जाएगा अरली लंच तो आलो के बनाना थे वालो अद रहती थे रखता है और इस समान यह वाले थे इस अग्शुली में चाहीयो परते है उसको ही साफ करती हो कोई पाउंटरonn कोई रहते हैं अधरवाइस बाव की साइडले सैवल मेरा उसमें रहतें रहती है आप सायड वाले इंचे वाले सब्लीने कर दो यहां डेली डेली सबजी वनती है तो इसके ओपर ना ओईली ओईली सी वह एक लेयर सी आ जाती है बॉक्स के ओपर भी सैल्फ पे भी तो ग्रीसी सा हो जाता है सब कुछ इसलिए मैंने सोचा कि आज थोड़ी सी डीप क्लीनिंग कर देते हैं मैं क्या होता है यार मैं पूरे घर को एक साथ क्लीन नहीं कर पाती हूं तो मैं उसी में फिर मेरे को ध्यान रहता है कि इस वीक मेरे को यह क्लीन करना है साफ करना है तो फिर जिस डे मेरे को टाइम लगता है टाइम मिलता है मैं कर लेती हूं यह वाला सारा कॉर्णर खाली करके सारे बॉक्स साफ करके मैं जो स्क्रबर रहता है ना बरतन साफ करने वाला उसी स्क्रबर से पूरी सैल्फ को क्लीन कर रही थी पहले क्योंकि वह ग् इसा तो आपने कीचन को कोई भी नहीं चोड़ता कि डेली आप खाना पना की यूज़ करके चोड़ देते हो ऐसा तो कोई नहीं करता बट फिर भी यह होता है कि एक डीप क्लीनिंग चाहिए होती है कीचन को वीक में वीक में नहीं तो 15 दिन में पंदरा दिन में अगर ना कर तो महीने में एक बार जरूरी चाहिए होती है अधर्वाइस फिर वह स्टेन ना दिखने लग जाते हैं थोड़े से डार्क होने लग जाते है तो इस वज़ए से अभी क्लीनिंग करने जरूरी है और अभी क्या गर्मी का मौसम है अभी तो जल्दी से सूख भी जाता है सब कुछ अगर बारी से एक बार स्टार्ट होगी न मांसून एक बार आ गया तो सब कुछ फिर चिप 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 हो जाएगा और जहां भी आप जहां कई भी पोच्छा लगाओगे और ऐसे इतना पानी से क्लीनिंग करोगे तो कीडे मकोडे कही ना कहीं से चोटी- और फिर जो यह विंडोय साइड वाली यह भी मैंने पूरी अच्छे से पानी से क्लीन की इसको कि भार ना हवा चल रही थी तो यह जल्दी सूख गी थी ऐसी बात नहीं थी कि मैंने लगडी की दो दिये तो फटेगी यह फोल जाएगी लगडी ऐसे कुछ होगा ऐसे कुछ नहीं था कहना अभी गर्मिया जादा पढ़ रही है धूब भी है अवा चल रही है तो सूख जाती है ऐसे कोई बात नहीं है मैंने जब तक किचन पूरा साफ के ना जब तक तो विंडो का पता भी नहीं लग रहा था कि वह ने धोई भी है पूरी क्लीनिंग मैंने अच्छ करी थी तो आवाज के वज़े से ओठ या था था तो इसको पहले मैंने पानी देती है पानी पीता है वो उसके बाद भूआ घ्लाती हूं फिर वो दूद पीते है तो मैंने पहले स्क्राबर बार से पूरा शाफ किया तुम्स क्या करते है यार यार गास्टों को उपर से तो करते हो तो अच्छी बात है अगर नहीं करते हो तो एक बार देखना अंदर से भी वह थोड़ा सा ग्रीशी हो जाता है तो इसको नीचे से उठा के अंदर की तरफ से साफ करना मैं दिखाती हूँ अभी आपको यह देखो जो यह अंदर वाला हिस्सर रहता है इसमें भी करते ही रहता है और यह देखिए साथ की साथ ना आपको फरक दिखाई दे रहा हुगा दोनों में डिफरेंस जो पहले मैंने साफ ने किया था तब का और अभी जो गैस स्टोफ अंदर से साफ हो गया ना यह देखिए बिल्कुल क्लीन दिख रहा है ना एकदम नए जैसा चमकने लग जाता है आपका गैस्टोफ चाही कितना भी पुराना हो अगर आप उसको संभाल के रखोगे ना उसकी केर करोगे तो कभी भी वह आपको पुराना लगे गाई नहीं और एकदम से जब आप कोई भी कोरनर घर का साफ करते हो ना तो आपको नया नया ही किचन के सफाई होते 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 यह देखी किचन टावल का क्या हाल हो गया था और एक तो यह देखो बिल्कुल ब्लेक ब्लेक हो गया था ना तो मैंने इसको साफ नहीं किया फिर मैंने इसको फैंक ही दिया क्योंकि बहुत पुराना हो गया था तो मैंने इसका दूसरे वाला करते हैं जब तक हमारे आलो भी बोईल हो गए तो फिर इन में पानी नहीं जाता ज्यादा आपके पराथे ना फटेंगे नहीं फिर अच्छे से बन पाएंगे तो इस उबलते ही इनको उसी टाइम से स्टेन करके साइड रख दो भला ही पराथे थोड़ी देर बाद बना लो लेकिन पानी से निकाल दो और फिर जो साइड वाले बरतन थे और जो मेरे पास यह बासकेट है ना यह एक्स्ट्र है तो आज मैंने सोचेश को धो करके अंदर रख देती हूं तो यह सारे बरतन वरतन सारा यह वाला कोर्णर भी मैंने क्लीन कर दिया था और देखिए आप क किचन के पूरा लुक कितनी अच्छे से सफाई हो गई है ना ऐसे मतलब आज मेरे को खाना बनाने में भी मजा रहा था और यह लक्षित के लिए सोफ हैं मीठी वाली होती है ना उपर इनके शकर सुगर रहती है और अंदर सोफ रहती है और जो पहले का किचन था उसमें और डीप क्लीन करना है न थो दोनों पहले भी क्लीन कर दिया थे इस वज़ए स लाड़ में वे 승री को साफ करके और यह गज़र में करते हूए कच्छी थी थोड़ा सा उनको मैश करते हूए और एक जो पोटाटो मेरे वाला मेरे इसलिए मैं स्पून की हेल्प से कर रही थी और वो देखिए आठे का बिल्कुल एकदम से डो बना के साइड में रख दिया और इसके अंदर दो बारिक प्यास भी काटे है अब चाओ तो इसके अंदर हरी मिर्ची भी काट सकते हो हल्दी भी डाल सकते हो धनिया सुखे वाला जो धनिया पाउडर रहता वह भी डाल सकते हो बट मैंने इतने सारे मसाले आड़नी किया क्योंकि लक्षित खाता है ना फिर उसको अच्छा नहीं लगता सिंपल वाले जितना ही आलू का मिक्षर लेती हूं तभी आलू का पराठे में मजा आता है जब आलू बहार जहा करे होते आटे से और देखे घी पीगली नहीं रहा था तो मैंने इसको साइड साइड लगा के और छोड़ दिया था ताकि मैं इसको पल्टू तो इदर अलटते पलटते पूरा फैल जाएगा फिर और देखे हमारे बिल्कुल करारे करारे पराठे बन करके तैयार हुए थे और जब भी मैं पराठे बनाती हूं ऐसे ही बनाती हूं बिल्कुल धाबा स्ट्राइल बड़े बड़े और इसके अंदर ना आलू का मिक्षर ज्यादा और आटा कम रहत कटियों आप लकसित का अवदा भी करें आप देखे हो मिन पेट भी आइप तो खाने लग रहा था है मैं एक्स्ट्रा मंगवा के रख लेती हूँ तो मैंने सोचा सबसे पहले यही डालती हूँ फिर भूल जाती हूँ ना फिर बाद में साबून से हैंड वोश करने पड़ते हैं सो पहले मैंने इसको रिफिल किया और यह देखिए बाद में लक्षित क्या कर रहे हैं यह मेरी एक्चुली बहुत ज़्यादा हेल्प करवाता है मैंने इसको बोला कि लक्षित यह स्टूल को और बोटल को ना आपकी चन में रख किया हो तो यह देखिए इसको गाड़ी बना प्रश्चाइब निए इसको घर में इसका मन भी लग जाता है खेल भी लेता है और मेरी हैल्प भी हो जाती है और यह देखिए फिर इसके बाद ना मुझे बैट शिट एक्चुली में चेंज करने थी वह बोश्च करने के लिए निकाल दी थी मैंने एक्चुली क्या रहता प्रश्चाइब यह आप ज्याएस सब्सके 은र चैंज कर सकते हैं जैसे चदर हो गई और वी कुछ चैंज हो गए हम कर सकते हैं चोटे मोटे ना तो तो इसससे पिर क्या होता है लुक रूम का एक्दम से चेंज 춤 हो जाता है तो मूड भी अच्छा हो जाता है फिर मन मिल भ तोई उठाके रख रहा है इदर से अधर और मैंने बैट शीर अपनी लगाती थी और पिलो कवर चेंज करना ही भूल गी मैं बाद में किये थे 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 थेंक्यू फो वर्चिंग गाईज अगर आप लोगों को हमारी वीडियो बिल्कुल थोड़ी सी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल और फिर मैंने क्या गया थनाने के बाद मैं खाना खानी लगी थी क्योंकि मेरे को लग रही थी बहुत तेज़ भूख फिर मैं हलका सा टच अप करने लगी थी मेरे को हैर कॉम करने थे हलकी सी लिप्स्टिक लगाई काजल लगाई थोड़ा सा पर्फियूम बिल्कुल कि उससे फिर अच्छा लगता है ना यार मूट स्विंग हो जाता है और ना फिर वही लगता है कि ना आगे ऐसी बैठी हो तो हलका सा टच अप तो होना ही चाहिए तो हम लोग अपने घर का इतना ध्यान रखते हैं तो अपने आपका भी ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है ना तो इसलिए हलका फुल का टच अप तो कर लेना चाहिए और यह था शाम का टाइम स्याम के टाइम हम क्या ऊपर चट पे गए थे तो हमने सोचा थोड़े से मैंगो तोड़ लेते हैं सबजी बना लेंगे यह वली वीडियो ना मैं आपको नेक्स्ट व्लोग में आपके साथ सेयर करूंगे क्योंकि यह ज्यादा लेंद थी हो जाती इसलिए मैंने अपनों का ध्यान रखिये टेक के बाबाई